What's up everyone, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो जो हमारा होने वाला है वो हमारा herosplendor bike के ऊपर legdrag wheelie कैसे करें। सो बेसिकली हमारा जो वीडियो है ये मेरा एक सब्सक्राइबर है, उसने मेरे को कई बार रिक्वेस्ट करी कि भाई स्प्लेंडर bike के ऊपर legdrag का tutorial बनाओ। तो आज ये वीडियो मैंने स्पेशली उसके लिए और आप सभी के लिए बनाया है। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलिए जल्दी से स्टेप्स आपको बताता हूँ और आपको ये tutorial कंप्लीट करके दिखाता हूँ। सो गाइज़, ये वीडियो भी जो tutorial है स्प्लेंडर bike पे और अदर bike पे सब पे जो प्रोसेस होता है वो सबका सेम ही होता है। तो इस bike पे भी जो मैं आपको सिखाऊंगा tutorial वो भी आपको 3 स्टेप्स में ही सिखाऊंगा। सबसे पहला स्टेप जो होता है वो हमारा होता है पॉपिंग, और दूसरा स्टेप होता है हमारा ब्रेकिंग, और तीसरा हमारा होता है कंटिन्यूसली हमें अपनी bike को ले जाना। आप उसको कुछ भी बोल सकते हैं। मेन जो स्टेप्स होते हैं वो हमारे 2 स्टेप्स होते हैं, मेन पॉपिंग होता है और दूसरा होता है ब्रेकिंग। यही मेजर रोल प्ले करते हैं हमारी wheelie में। तो जिस लोगों को ये स्टेप्स अगर क्लियर नहीं है, और जो मैंने पहले भी फर्दर एक tutorial डाल रखा है अपनी pulsar stunt bike पे, अगर जिसको वो वीडियो देखना है और वो पूरे प्रोसेस wheelie का देखना है तो आप वहाँ देख सकते हैं। और अगर आपको क्या कहते हैं अगर क्लियर नहीं होता है तो मेरे को comment सेक्शन में बताना, मैं उस चीज़ को क्लियर कर दूंगा। तो अब हम इस पर आपको करके दिखाते हैं। मेन फर्स्ट स्टेप जो होता है हमारा पॉपिंग। फ्रेंड्स, हमारा पहला जो स्टेप है वो सबसे पहला स्टेप होता है पॉपिंग। पॉपिंग करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले अपनी bike को स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के बाद फर्स्ट गियर में शिफ्ट करना है। शिफ्ट करने के बाद बहुत से लोग पता है क्या गलती करते हैं, जो हमारा जो ये क्लच होता है वो उसको मतलब हैंडलिंग करने का उनको तरीका पता नहीं होता है। वो अपना पूरा हाथ जो हमारी फिंगर्स होती हैं वो उससे क्लच पकड़ते हैं, और जब सडनली वो क्लच छोड़ते हैं तो उनको एक झटका लगता है जिसकी वजह से हाथ छूट जाता है और क्रैश हो जाता है उनका। तो आप लोग ये गलती ना करें। आपको मैं प्रॉपर तरीका बताता हूँ हैंडलिंग कैसे करनी है। हमें सारी हमारी जो ये फर्स्ट फिंगर है इसको हमें क्लच को ऐसे यूज़ करना है। बाकी जितनी भी रेस्ट हमारी फिंगर्स और हमारा पाम है उससे हमें अपनी हैंडल का ग्रिप अच्छे से बनानी है, ताकि जब हम झटका भी अभी हमें लगे पॉपिंग के टाइम पे तो हमारा डिसबैलेंस ना हो और हम गिरे नहीं। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ। आपने अपना क्लच भी अपने अच्छे से आपने मेंटेन कर लिया, उसको यूज़ करना सीख लिया। आपको करना क्या है, क्लच छोड़ छोड़ के हल्के से पॉप झटका देना है। वो झटका मैं आपको दे के बताता हूँ। देखिए, आपने स्टार्ट करी bike, क्लच दबाया, गियर में शिफ्ट करी। आपको क्या करना है, ऐसे करना है, ऐसे करना है, ऐसे करना है। आपको ये स्टेप करना है अच्छे से, जब तक आपका पूरा अच्छे से इसके ऊपर बैलेंस और आपकी कमांड ना हो जाए। आपको अच्छे से ऐसे करना है। हल्की bike होती है, वेट ज़्यादा होता नहीं है, ईजिली पॉपअप हो जाती है, तो ज़्यादा एक्सीलेटर ना देना आप, क्योंकि bike पलट भी सकती है। जैसा मैंने बोला bike बहुत हल्की होती है। तो आपको पहला जो स्टेप पॉपिंग का है वो ईजिली अच्छे से करना है। आप इस चीज़ को करिए।
सो फ्रेंड्स, हमारा जो दूसरा स्टेप है वो है ब्रेकिंग। ब्रेकिंग कैसे करनी है, देखिए ब्रेकिंग सब लोग जानते हैं, हमें अपना रियर ब्रेक टैप करना है, पर ये किस टाइम पे और किस पोजीशन पे टैप करना है। जब हमारी bike ज़्यादा हाइट पे आ जाए तब हमको हल्के से ब्रेक टैप करना है, bike नीचे आ जाएगी। उसी टाइम पे हमें अपना एक्सेलेरेटर, जिसको हम थ्रॉटल बोलते हैं, वो हमें देना है। bike फिर से हाइट पिकअप कर लेगी, मेंटेन कर लेगी। आपको अपनी ब्रेकिंग इस तरह से करनी है, ज़्यादा हाइट होने पर ब्रेक यूज़ करना है, अगर लो हो रही हो तो आपको थ्रॉटल देना है। इस तरह से बैलेंस मेंटेन करके आपको आगे बढ़ना है। तो ये दूसरा स्टेप आपको उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया हो। अगर नहीं क्लियर भी हुआ है तो आप मेरे को comment सेक्शन में बता दीजिए या मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर दीजिए, मैं आपको फर्दर आपको जो भी प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व कर दूंगा। तो चलिए अब मैं आपको करके दिखाता हूँ ब्रेकिंग कैसे करनी है। सो फ्रेंड्स, आपने देखा दूसरा स्टेप जो था ब्रेकिंग, वो भी मैंने आपको ईजिली समझा दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। तो अब मैं तीनों स्टेप आपको क्लियर करके बताता हूँ। तीसरा थर्ड स्टेप जो होता है हमारा, देखिए ये जैसे कि मैंने आपको बताया legdrag wheelie है। हमारा जो लेग है वो नीचे ही रहना है रोड पर, तो उसमें ज़्यादा कुछ करना तो है नहीं। अगर नॉर्मल wheelie होती तो हाँ, हमें हमारा जो ये लेग है इसको हमें फुट रेस्ट पे रखना होता, तब हमें फर्दर अपनी wheelie कंटिन्यू करनी होती। तो ये तो नॉर्मल सी legdrag wheelie है, इसके लिए हमारा लेग नीचे ही रहना है। तो तीनों स्टेप मैंने आपको बता दिए हैं। अब मैं एक सिंगल वीडियो में आपको तीनों स्टेप करके दिखाता हूँ, जिससे आपको और अच्छे से क्लियर आ जाएगा, समझ आ जाएगा और आप वो चीज़ देख के अच्छे से समझ जाओगे। तो मैं अब आपको करके दिखाता हूँ। और फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मैं हर वीडियो में आपसे बोलता हूं कि हमेशा अपने सेफ्टी गियर्स हमेशा यूज़ करें। ये हमारे लिए ही है, इससे हमें ही सेफ्टी मिलती है। इसे लगाने से किसी को मतलब किसी तरह का भी शायद फील नहीं करना चाहिए। ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। और मैं आपको बता दूं, जब भी मैं आपको स्टेप्स क्लियर करता हूं या आपको कुछ चीज़ बताता हूं तो मैं सेफ्टी गियर्स क्यों यूज़ नहीं करता, क्योंकि देखिए मेरे पास माइक्रोफोन नहीं है, आवाज़ का इशू आ सकता है जिससे आप लोगों को समझने में दिक्कत हो सकती है। मैं सिर्फ समझाने के टाइम आपको कोई गियर यूज़ नहीं करता, वरना जब भी मैं प्रैक्टिस करता हूँ या आपको फुल्ली तरीके से मैं कोई भी stunt परफॉर्म करके दिखाता हूँ तो मैं हमेशा अपने सेफ्टी गियर ज़रूर यूज़ करता हूँ। तो आप भी ज़रूर यूज़ कीजिए और क्रैश से बचिए, अपनी सेफ्टी रखिए।
सो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपने देखा कि मैंने कैसे क्या कहते हैं legdrag wheelie आपको करके दिखाई, वो भी स्प्लेंडर bike पे। जी हाँ, ऐसा कुछ नहीं है कि stunts करने के लिए हमारे पास हैवी सीसी बाइक्स होनी चाहिए, स्पोर्ट्स bike होनी चाहिए। ये आपकी कैपेबिलिटीज़ और आपकी काबिलियत के अंदर डिपेंड करता है कि आपके अंदर कितने गट्स हैं किसी भी bike पे, किसी भी चीज़ के ऊपर stunts करने के लिए। तो आपने देखा स्प्लेंडर bike के ऊपर legdrag wheelie मैंने आपको कैसे करके दिखाई। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो गाइस मेरी मेहनत के लिए आप एक लाइक और comment ज़रूर करके मुझे बताएं कि हाँ मेरी वीडियो आपको कैसे लगी। और अगर आपका कोई फ्रेंड सर्कल में stunts करता है या सीखना चाहता है तो उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।